आप किसी वजह से दूध पीना छोड़ना चाहते हैं तो उसके लिए सोल्यूशन है सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल में दूध के मुकाबले सात गुना ज़्यादा calcium होता है। तो आज की रेसिपी में हम सफ़ेद तिल से दूध बना रहे हैं ताकि आपकी सारी प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाए। इस रेसिपी के लिए हम सौ ग्राम सफ़ेद तिल ले रहे हैं। तिल को हम रात भर पानी में सोख होने के लिए रख देंगे। जब आप तिल भिगोएंगे तो आप नोटिस करेंगे कि वो पानी की परत पर ही हैं। आप एक चम्मच की मदद से उसे पानी में मिला लीजिए। भीगे हुए तिल को हम साफ पानी में धो लेंगे और एक छन्नी की मदद से उसको छान लेंगे ताकि तिल पानी के साथ ही ना बह जाएं। भीगे हुए तिल को हम मिक्सी में डाल लेंगे और पहले सिर्फ दो कप पानी के साथ उसको अच्छी तरह से पीस लेंगे। अब इसमें दो कप पानी के और ऐड कर दीजिए। एक साफ कपड़े या नट मिल्क बैग की मदद से अब इस दूध को छान लेंगे। इस तैयार दूध को आप ऐसे भी पी सकते हैं या इसमें खजूर, चीनी या गुड़ डालकर भी मीठा कर सकते हैं। अब इस तैयार दूध में calcium के साथ साथ प्रोटीन की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा है। सौ ग्राम तिल से आपका एक लीटर दूध तैयार हो जाएगा। मैं आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आप खुद भी ट्राई करेंगे और अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ भी शेयर करेंगे। आपको हमारी और रेसिपीज़ हमारे नए यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी जो सिर्फ रेसिपीज़ को ही डेडिकेटेड है। उसका एड्रेस है YouTube dot com slash peepal farm products.